What's up YouTube, I am Shubham Chaudhary and I am back with another video Friends, आज का टॉपिक है How to bowl fast हर बॉलर का सपना होता है कि वह 150 की स्पीड पर बॉलिंग करा है पर क्या होता है, आप लोग महनद तो बहुत करते हो पर आपको रिजल्ट नहीं मिलता मैं आज आपको बताऊँगा कि आप क्या-क्या गलतियां करते हो जिसकी वेज़े से आपकी बॉलिंग स्पीड नहीं बढ़ पाती और कुछ simple drills भी बताऊँगा अगर यह आप अपनी practice में add कर लोगे तो definitely आपकी स्पीड जरूर increase होगी वीडियो को पूरी देखना अगर वीडियो अच्छी लगे तो like करना और जो मेरे channel पर नए है channel को subscribe कर दो चलिए friends वीडियो शुरू करते है Friends आज का topic है how to bowl fast topic शुरू करने से पहले मैं आपसे एक चीज़ी पूस्थता हूँ आपने कभी सोचा है कि जो कार होती है वो तेज क्यों चलती है जो महेंगी गाडियां होती है वो इसलिए तेज चलती है क्योंकि उनका engine अच्छा होता है तो fast baller का engine होता है उनके legs आप लोग अपने legs पे ध्यान नहीं देते कभी उसे train नहीं करते इसलिए आप balling fast नहीं करा पाते जो player gym जाते हैं वो कम से कम अपने legs को week में दो दिन train करें जितने strong आपके legs होंगे आपकी calf होगी आपकी thighs होगी उतनी ही तेज आप balling करा पाऊगे पर क्या है कुछ player gym नहीं जा पाते हो सोचर होंगे हम क्या करें आप लोग घरबरी रहकर squats करें, lunges करें जितनी जादा आप sprint कर सकते हो मतलब दिन में आप शुरवात करो, पहले दो करो, फिर आप धीरे धीरे बढ़ाओ जितनी जादा आप sprint करोगे आप उतनी ही तेज balling करा पाऊगे baller का काम क्या होता है भागना तो आपके अगर core, आपके legs ये strong नहीं होगे तो आप balling कभी भी fast नहीं करापाऊगे चाहे आप कुछ भी कर लो आपको अपने legs strong करने पड़ेंगे उसके लिए आप जितनी जादा हो सके sprint करो The more you sprint, the better you become sprint मारना बहुत ही ज़रूरी है 10-10, 15-15 sprint मारो रोज फिर उसके बाद आप nets पे balling करो सबसे वड़ी गलती क्या होती है कि कुछ baller nets पे balling कराते हैं सिर्फ 2-3 ओवर और वो सोचते हैं कि हमाई तो speed नहीं बढ़ रही हम तो नहीं करा रही वो चले जाते हैं या practice नहीं करते आपको क्या करना है आपको nets पे time देना है 10-15-20 minute 20 minute आप maximum balling करा हो पर आपको सिर्फ net पे सिर्फ तेज करानी है आपको ये नहीं देखना कि batsman बीट नहीं हो रहा है या वो अच्छे drive मार रहा है या आपको wicket नहीं मिल रहा आपको अपने normal run up से ball तेज करानी है आपको अपने action पे भी ध्यान नहीं देना सिर्फ आप तेज कराओ तेज कराने पे ध्यान दो जितनी ज़्यादा आप nets पे balling करोगे उतनी ज़्यादा आप improve करोगे क्योंकि जो आपकी balling muscles हैं वो balling करने से ही develop होंगी और एक चीद ध्यान रखना जब आप nets पे balling कराओ तो आपकी body अच्छे से warm up होनी चाहिए आपके legs, आपके shoulder especially आपका balling arm उसके लिए आप thyra band का use कर सकते हैं thyra band से आप exercise करो जिस arm से आप balling कराते हो thyra band की use से क्या होगा वो shoulder में strength देगा जिससे आप ball तेज करापाओगे आप net पे अच्छी speed से ball कराओ और अगर ये चीज अपनी practice में add करोगे मतलब sprint वगरा add करोगे तो आपकी balling speed जरूर increase होगी अब मैं आपको एक ऐसी चीज बताऊँगा जो आपको कभी किसी ने नहीं balling arm और जो left है उनका left balling arm उससे ज़्यादा important उनका non balling arm है अगर right ही baller है तो उतना ही important उनके लिए उनका non balling arm है आप जितना तेज अपना right hand को swing करते हो जैसे sprinter run लेता है उतनी तेज आपको अपने left hand को भी move करना है जब आप balling कराते है तो कुछ player क्या करते है बस ऐसे अपने balling arm को move करते है इसका use नहीं करते इसका भी उतना ही use करना है जितना आप balling arm का आप जितनी तेज इसको move करोगे उतनी तेज आप balling करापाऊगे इसका क्या use है जब आप ball मतलब deliver करने वाले हो तो उस टाइम आपको यह जो आपका नॉन बालिंग हम है आपको इससे जोर से आपको इसे पुश करना है आप जितनी तेज इसे पुश करोगे आप उतनी ही तेज बालिंग करा पाऊगे आज आप इसको एक बर अपनी प्रैक्टिस में ज़रूर करके देखना आपको result जरूर मिलेगा अब मैं आपको बताता हूं कि ball को आपको कैसे grip करना है कुछ player को ball grip करना नहीं आता कि ball को आराम से ball को hold करना है आपको जो पहले तो आपको grip करना है यह बॉल और आपको जो थम् है किसीं पर लखंडे मिन जादें और Clearly करतों ओर अगर आप wrist locked नहीं करोगे तो आप fast balling नहीं करा सकते इसके लिए आप एक drill कर सकते हो आपका जो non balling arm है उससे आप अपनी elbow पे रखके आप सिर्फ ball को पकड़ के आप सिर्फ ऐसे करो आपको लएगा कि ये तो बहुत असान है आप थोड़ी देर एक दो मिनट करो आपके wrist में दर्द होने लगेगा और जब आपको इसकी practice हो जाएगी फिर आप इसे दीरे दीरे practice में भी add करना अगर आप अपनी wrist lock नहीं करोगे तो आप कभी भी तेज balling नहीं करा सकते आपको अपनी wrist को lock रखना ही पड़ेगा आपको backflip की तरह ball करानी है backflip ऐसे backflip करानी है आप प्रेक्टिस करो जित्ती अच्छी ball backflip होगी उतनी ball speed से जाएगी और उतनी ball bounce भी खाएगी backflip से क्या है ball जब seam पर पड़ेगी तो ball एक तो speed से निकलेगी और extra bounce होगा